तीन मिनट, तीन मिनट
अध्यक्ष जी,
बोलिए। Three minutes, I can't help it.
T D P के द्वारा जो अविश्वास प्रस्ताव आया है सरकार के खिलाफ, उसके विरोध करना है मुझे। अविश्वास प्रस्ताव सबसे पहले इस संसद में उन्नीस सौ तिरसठ में आचार्य जे बी कृपलानी ले आए थे, जो प्रजा समाजवादी पार्टी के अमरोहा के सांसद होते थे और नेहरू जी प्रधानमंत्री होते थे।
बोला ना सब बीस नाम देने की जरूरत
मैंने जो अभी समझा है अध्यक्ष जी,
सीडी राय क्यों देना है?
सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव जब आते हैं तो देश में बेचैनी रहती है, लोगों में सरकार के प्रति गुस्सा रहता है, लोगों का भरोसा टूट जाता है सरकार के प्रति।
तीन तीन मिनट देते हैं।
तो विपक्ष क्या संवैधानिक भारतीय लोकतंत्र में ये जिम्मेदारी होती है कि वो विश्वास अविश्वास प्रस्ताव ले आए।
ये कोई दो मिनट बोल देगा क्या?
और जे बी कृपलानी ने जब अविश्वास प्रस्ताव लाया था उन्नीस सौ तिरसठ में अध्यक्ष जी, उस समय चीन और भारत का युद्ध हुआ था, चीन से भारत हार गया था। किसानों के बहुत से पुत्रों का नृशंस बलिदान हुआ था सीमा पर, और यह बेचैनी थी देश में। इसलिए उस समय समाजवादी धारा के प्रजा समाजवादी पार्टी के सांसद होते थे जे बी कृपलानी, वो अविश्वास प्रस्ताव लाए थे। मुझे आज नहीं लगता है अध्यक्ष जी कि देश में कौन सी बेचैनी है, कौन सी बेचैनी है। कुछ लोगों ने उन लोगों को बता दिया है कि किसान की बात करोगे, प्रधानमंत्री पर हमला बोलोगे तो उनकी बेचैनी मैं जानता हूं, उनकी पेटबथी क्या है वो मैं जानता हूं, उनकी पेटबथी वहां कुर्सी की है। अध्यक्ष जी, हमारे पूर्व के वक्ताओं ने बहुत से, हमारे सरकार के, भारत सरकार के गृह मंत्री माननीय राजनाथ जी ने, राकेश जी ने और सभी एन डी ए के वक्ताओं ने अपनी बात रखी, मुलायम सिंह जी ने भी अपनी बात रखी। उन बातों को किसानों पर केंद्रित करके गांव, गरीब किसान, झोपड़ियों का इंसान, इसके ही संदर्भ में मुझे बात करनी है और इसी बेचैनी के बारे में बात करनी है। अध्यक्ष जी, ये संसद जब से बनी है, ये संसद बहुत से महान लोगों को इस संसद ने देखा। इस संसद में जे बी कृपलानी रहे हैं, महावीर त्यागी रहे हैं, मोरारजी भाई देसाई रहे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी रहे हैं, लाल किशोर आडवाणी भी वर्तमान में हैं, महान विद्वान डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी हैं, समाजवादी आंदोलन के राम सेवक यादव होते थे, डॉक्टर राम सुभग सिंह होते थे, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल होते थे। हम लोगों ने कुछ लोगों को देखा है, कुछ लोगों को सुना है, लेकिन आज ये संसद कांग्रेस जैसे बड़ी पार्टी के अध्यक्ष की जो भूमिका देखी है, उसे लोग जो स्वर्ग में होंगे वो, वर्तमान में होंगे वो, वो भी चिंता करते होंगे कि ये संसद कांग्रेस के अध्यक्ष के द्वारा कहां ले जाई जा रही है। अध्यक्ष जी, उन्होंने जो सवाल किया कि प्रधानमंत्री आंख मिलाकर मुझसे नहीं देखते, मैं बहुत प्रसन्न हूं कि हमारे प्रधानमंत्री ऐसे कमर मटकाने वाले, आंख आंख मारने वाले लोगों के तरफ से आंख मिला के नहीं देखते।
Please please, ये ऐसी भाषा नहीं जाए।
आंख मिला के बात करना हो तो मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं, मेरा नेता है, मेरे नेता है नरेंद्र भाई मोदी, मुझसे आंख मिलाकर बात करो ना तो मैं बताता हूं।
प्लीज कंक्लूड।
छाती में गले मिलने जा रहे हैं, जाके प्रधानमंत्री के गले पड़ गए, वो गले मिलने जा रहे हैं। आप बताइए अध्यक्ष जी, मैं उनसे गले मिलने जाऊंगा तो मेरे ऊपर प्रिविलेज लग जाएंगे कि उनकी छाती की बाती टूट गई है, प्रिविलेज करना है।
सिराज हो गया। वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी मुद्दा बोलो बस बात।
मैं विषय पर आ रहा हूं, मुझे दुख है इस बात के लिए, इसलिए बात कर रहा हूं अध्यक्ष जी। और आपने भी इस बात को दुख व्यक्त किया है। कांग्रेस के लोगों को इस बात पर शर्म करनी चाहिए कि स्पीकर ने जब कांग्रेस के अध्यक्ष के बारे में टिप्पणी की है तो फिर संसद की गरिमा कांग्रेस के लिए रह कहां गई।
Thank you.
अध्यक्ष जी, मैं किसान की बात कर रहा हूं, बहुत सारे लोगों ने किसान के बारे में
नहीं नहीं, अब अब नहीं समय आपके पास नहीं, I am sorry.
क्या
एक मिनट में रखना हो तो रख दो, नहीं इतना समय मैं बाकी सबको भी बात करना चाहती हूँ, बोलना चाहते हो तो तीन एक मिनट, तीन तीन मिनट मिलेंगे, अदरवाइज आप लिखित में भाषण दे दो और सभा पटल पर रख दो, चलेगा।
बहुत से सारी योजनाओं के बहुत सी सारी योजनाओं के बारे में बहुत सी सारी योजनाओं के बारे में अध्यक्ष जी बातें आई हैं।
हो छोड़ दो।
मैं उसको ऐसे अपनी बात कहते जाऊंगा कि आर्या योजना है कृषि विभाग की। कृषि विज्ञान केंद्र पर नौजवानों को प्रशिक्षण किया जाता है गांव के विकास के लिए और उनको किसानों को प्रशिक्षण देने के लिए। ग्रामीण विद्युतीकरण की योजना के बारे में चर्चा आई है, बांस योजना के बारे में चर्चा नहीं आई।
जी जी
हमारे देश में बांस आयात करने पड़ते हैं कागज बनाने के लिए, लेकिन पहली आजादी के बाद भारत की सरकार है जिसने सोलह सौ करोड़ रुपया बजट में दिया है बांस को किसानों को पैदा करने के लिए।
yes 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 yes
अध्यक्ष जी, एक चर्चा बहुत महत्वपूर्ण है। हमारी सरकार दो साल से, हमारी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में चलने वाली सरकार दो साल से गोबर के खाद पर सब्सिडी दे रहे हैं। गोबर के खाद पर सब्सिडी किसानों को मिला है। मैंने अपने क्षेत्र में शुरू किया, पंद्रह सौ साठ लोगों को मिला है। ये सरकार ये क्या जवाब देंगे इसका? आपने कभी सोचा है कि गोबर के खाद पर सब्सिडी देने से क्या होता है? गोबर के खाद पर सब्सिडी देने से केमिकल फर्टिलाइजर का प्रयोग खेती में बंद हो जाता है। आज के दिन में ऑर्गेनिक खेती के उत्पादन की मांग जो दुनिया में बढ़ी है, भारत उसका केंद्र हो जाएगा, किसानों की आमदनी इसलिए बढ़ जाएगी।
जी हो गया। मोहम्मद सिराजुद्दीन अजमल जी
जल संरक्षण की बात, जल संरक्षण के काम है अध्यक्ष जी।
हो गया। सिराजुद्दीन अजमल।